नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। अभी की बड़ी खबर, कल रीवा राजनिवास में सर्किट हाउस में दुष्कर्म का मामला उजागर हुआ, जो रीवा के लिए बेहद शर्मनाक था। भगवाधारी महंत ने इस घिनौनी घटना को अंजाम दिया और इसके बाद से पूरे रीवा जिले में ये मांग उठने लगी कि आरोपी महंत को, आरोपी बाबा को गिरफ्तार किया जाए, उसको सख्त से सख्त सजा दी जाए। आपको बता दें कि आरोपी बाबा गिरफ्तार हो चुका है। सिंगरौली में आ, आ, महंत रामदास महाराज को गिरफ्तार किया गया है। वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देश पर दबंग डीएसपी राजीव पाठक और टीआई यूपी सिंह की टीम ने घेराबंदी कर बला, कर बलात्कारी बाबा को गिरफ्तार किया है। आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का एक दिवसीय दौरा भी था। खुले मंच से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ये कहा कि राजनिवास में जो घिनौनी घटना हुई है, इसके आरोपी को जल्द से जल्द पकड़ा जाए और तत्परता दिखाते हुए पुलिस की टीम ने आरोपी को सिंगरौली में धर दबोचा। बाल और दाढ़ी बनवाकर भेस बदलने की फिराक में था बलात्कारी बाबा और डीएसपी राजीव पाठक ने सिंगरौली बस स्टैंड के पास नाई की दुकान में रामदास महाराज को धर दबोचा। आ, बता दें कि इस घटना के बाद से हर तरफ ये मांग उठ रही थी, ज्ञापन सौंपे जा रहे थे कि जल्द से जल्द आरोपी को गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि रीवा की बेटी के साथ इस तरह की दुष्कर्म की घटना सामने आई है। आ, बिगड़े काम बनाने की बात कही गई और उसके बाद जबरन शराब पिलाई गई नाबालिग युवती को और उसके बाद उसके साथ दुष्कर्म किया गया। खुले मंच से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ये निर्देश दिए कि उसके घर को जमींदोज किया जाए और प्रशासन को ये सख्त निर्देश दिए हैं कि अगर Madhya Pradesh में युवतियों के साथ इस तरह की घटनाएं होती हैं तो उनको बख्शा नहीं जाएगा, आरोपियों को बख्शा नहीं जाएगा। तो बड़ी खबर, रीवा सर्किट हाउस में हुए दुष्कर्म के मामले में आरोपी महंत को गिरफ्तार कर लिया गया है। सिंगरौली पुलिस ने यह बड़ी कार्रवाई की है।